फैमिली मेंबर्स के साथ आपका इक्वेशन बदले, नए सदस्य आए, तब आपको रिव्यू करना है। लेकिन एक और इम्पॉर्टेंट काम ये हो सकता है कि आप शायद कुछ संपत्ति खरीद रहे हैं, आप एडिशन कर रहे हैं, आपने जब ये विल बनाई तब शायद नहीं, और जब आप कुछ नई संपत्ति जोड़ते हैं या नया पैसा आपके पास और आता है तब भी तो रिव्यू करने की ज़रूरत पड़ेगी।
हाँ, ज़रूरत है, पर हर बार ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं कुछ क्लॉजेज ऐसे डाल सकता हूँ कि आगे की, समझ लो मैं अपनी सारी प्रॉपर्टी अपनी डेथ के बाद अपनी वाइफ को दे रहा हूँ, राइट।
ओके
तो मैंने उसमें एक क्लॉज डाला, मेरी फ्यूचर वेल्थ भी उन्हीं को जाएगी। अब इसमें नई ऐड करूँ डिलीट करूँ वो उन्हीं को जाएगी, राइट। प्रॉब्लम क्या है कि प्रॉब्लम कब हो सकती है, जब मैंने कहा कि ये वाली संपत्ति इसको जाएगी, ये वाली संपत्ति इसको जाएगी। अब फ्यूचर वाली बताना थोड़ा सा मुश्किल है। तो मुझे जैसी मैंने समझ लो कि नया घर खरीदा, नई प्रॉपर्टी खरीदी और मैंने प्रॉपर्टी स्पेसिफिकली डिस्ट्रीब्यूट करी हुई है अपनी प्रीवियस will में, तो अब प्रॉब्लम है। अब प्रॉब्लम क्या है कि जैसी नई संपत्ति ऐड हुई मुझे बताना पड़ेगा ये वाली संपत्ति मैं किसको दूँ। अब इसके दो तरीके हैं, या तो आप पुरानी विल को नई को अपडेट करो कि नई विल बनाओ, या खाली इस नई प्रॉपर्टी की अलग विल बना दो, ये भी एक ऑप्शन है। क्योंकि अगर आप मुझसे पूछें एक आदमी कितनी विल बना सकता है, मैं कहता हूँ अनगिनत विल बना सकता है, राइट।
ओके
ये जरूरी नहीं है कि एक आदमी एक ही विल बना सकता है, अनगिनत विल बना सकता है। अगर ये विल अलग अलग प्रॉपर्टी के लिए हैं, ये सारी वैलिड हैं। अगर ये सेम प्रॉपर्टी के लिए हैं तो लेटेस्ट will valid है, राइट। तो मैंने नई प्रॉपर्टी खरीदी तो एक तरीका क्या हो सकता है, मैं नई विल बना दूं, पुरानी विल को हाथ भी ना लगाऊं, राइट। मैं पहली प्रॉपर्टी जो दी है वो मैंने अपनी वाइफ को दी, अब नई प्रॉपर्टी जो आई है मैं कहता हूँ मैं अपनी बेटी को देना चाहता हूँ, तो मैंने एक विल बनाई जिसमें बेटी बेनिफिशियरी है और ये वाली प्रॉपर्टी उसमें लिख दी। पुरानी विल में इस प्रॉपर्टी का मेंशन नहीं है, तो ये दोनों विल एक साथ ऑपरेट कर जाएंगी मेरी डेथ के बाद, राइट। उसमें एक और तरीका होता है, हम एक कोडिसिल बना सकते हैं जिसमें हम एक खाली वो प्रॉपर्टी इंक्लूड करें पुरानी विल में और एक छोटा सा कागज़ अमेंडमेंट का डॉक्यूमेंट डाल दें कि अब ये प्रॉपर्टी भी आई है, इसको कोडिसिल से हम ट्रांसफ़र कर दें। तो बहुत सारे तरीके हैं, पर हाँ आपको करना रिव्यू जरूर चाहिए।
ओके, सो दो बातें सीखी हैं। एक तो रिव्यू करना चाहिए, that means हमारे एक्सपर्ट कह रहे हैं कि आप विल जितनी बार चाहें उसे बदल सकते हैं, एक बार विल बन गई तो ये पत्थर की लकीर नहीं है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात मैंने सीखी अभी डॉक्टर दीपक से कि आप मल्टीपल will रख सकते हैं, लेकिन मल्टीपल will में ऐसा ना हो कि आप एक ही प्रॉपर्टी को बार बार अलग अलग विल में मेंशन कर रहा हूँ, वो इंडिपेंडेंट या कुछ नई प्रॉपर्टी या नई संपत्ति के बंटवारे पर हो। मल्टीपल will में नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगा, फिर जो आखिरी विल है उसे फाइनल will मानेंगे।